Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं, जो कि वैकेंसीज निकाली गई है भारतीय वायु सेना से, इंडियन एयरफोर्स से। ग्रुप सी सिविलियन पोस्ट पर एडवर्टाइजमेंट 05 2021 की नोटिफिकेशन रिलीज कर दी गई है। ग्रुप सी पोस्ट पर वैकेंसी है फॉर सिविलियन के लिए, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। That is great opportunity Indian air force में जॉब्स करने का आप सभी के लिए एक सुनहरा अवसर फिर से रिक्रूटमेंट आउट कर दी गई है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि भाई एलिजिबल कौन है, इसलिए चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर, देखते हैं कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं। Eligibility condition, selection process, application process, then educational qualifications क्या होने वाली है, एज लिमिट क्या होगी, और यहाँ पर सबसे बड़ी बात इसका जो फॉर्म है कैसे फिल करनी है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। सो प्लीज़ वीडियोस को कंटिन्यू कीजिएगा एंड बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, ताकि आपकी कोई भी जो डाउट है वो मिस ना हो पाए। स्टार्ट ना हो इससे पहले मैं बताना चाहता हूँ, चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें सक्सेस दिलीप को, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। गाइस, अगर आप बैंकिंग एस्पिरेंट्स हैं तो आप सबके लिए गुड न्यूज़ है। आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे SBI PO, IBPS PO, IBPS clerk हो, अनदर कोई भी बैंक की आपकी टारगेट है 2021 में क्रैक करना, आप सबके लिए बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी है एक स्कॉलरशिप जीतने का, जो कि 50 लाख का प्राइजेस रखी गई है। ये ऑर्गेनाइजेशन जो है वो करवा रही है Oliveboard, India's biggest learning platform है ऑलिवबोर्ड, और ये टोटली फ्री करवा रही है। सो प्लीज़ ज़रूर पार्टिसिपेट करें। आप में नॉलेज एंड टैलेंटेड है तो आप आराम से ये प्राइजेस विन कर सकते हैं। कैसे करना है मैं बता देता हूँ। आपकी 60 मिनट के ये टारगेट चैलेंजेस होने वाली है। देन इसमें subject English, reasoning and quant होंगे। 100 क्वेश्चन आपके पूछे जाने वाले हैं और ये 23 अक्टूबर से लेकर 24 अक्टूबर तक लाइव होने वाली, आप एक्सेस कर सकते हैं टिल 7 पीएम तक। ये सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। कैसे पार्टिसिपेट करना जरा मैं बता देता हूँ। उस लिंक के पे ओपन कीजिएगा और यहाँ पे फ्री रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, मोबाइल वगैरह ईमेल आईडी डाल के और सेट रिमाइंडर कर लीजिएगा। उसके बाद डैशबोर्ड में आपकी शो करेगी अवेलेबल, देख सकते हैं, जो कि 24 अक्टूबर 7 बजे को यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं एंड यहाँ से आप अपना टेस्ट लगा सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से फ्री में पार्टिसिपेट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और जीतिए 50 लाख का इनाम। तो गाइज ये रही ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि रिलीज़ की गई है भारतीय वायु सेना से, यानी कि ये इंडियन एयरफोर्स एक ग्रुप सी सिविलियन पोस्ट पर आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट जो है zero five slash two thousand twenty one की रिक्रूटमेंट है और इस पोस्ट के लिए ऑल इंडियन के सिटीजन्स अप्लाई कर सकते हैं, जो भी एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन कौन सी पोस्ट पर और कौन कौन सी कमांड से वैकेंसीज निकाली गई है। बगल में यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखा देगी ये पोस्टल एड्रेस है, ध्यान रखना जब आप फॉर्म फिल करोगे ना तो यही पोस्टल एड्रेस से आपको अप्लाई करना होगा, यहाँ पे फॉर्म भेजना होगा, क्योंकि फॉर्म इसकी जो होती है ऑफलाइन फॉर्म होती है, आपको फिल करनी होती है एक आ, उसके बाद फिल करने के बाद आपको पोस्टल स्टैम्प लगा के यहाँ पे अपने पोस्ट जहाँ पर अप्लाई कर रहे हो यही पोस्टल एड्रेस है, उस स्टेशन इस उस कमांड में आपको भेजनी होती है, चाहे आप जिस कमांड में अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले कमांड आपको दिख जाएगी, देख सकते हैं एयर पोस्ट कमांडिंग की, जिसमें L D C M T S की पोस्ट है। नेक्स्ट आपको मिल जाएगी एयर कमांड, दूसरी वैकेंसी एलडीसी हो गया, और S U P D T store में है, ओजी में वैकेंसीज निकाली गई जो कि सी एम डी टी की है। उसके बाद नेक्स्ट आपको कुक की वैकेंसीज है, सी एम डी टी की बहुत ज़्यादा यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है। नेक्स्ट आपको मिल जाती है एलडीसी की, कारपेंटर की, उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगी कुक की, एमटीएस फिर आपको मिल जाएगी एलडीसी, फिर है यहाँ पे फायरमैन की वैकेंसी है। देन आपको मिल जाती है यहाँ पर अलग अलग वैकेंसीज और आपकी एलडीसी की। लगभग यहाँ पे चार से पाँच तरह की वैकेंसी अलग अलग पोस्टल कमांड में निकाली गई है। आप जिसमें अप्लाई करना चाहते हैं वैकेंसी टेबल आप देख लीजिएगा, नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, आपकी कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज निकाली गई है, आप किस कैटेगरी से आते हैं, क्या आपकी कैटेगरी में वैकेंसी है कि नहीं है, उसके अनुसार यहाँ पर अप्लाई करें और अपना जो भी कमांड है एयर कमांड में वो यहाँ पे पोस्टल देख लें और उसमें सेंड करें। अब देख लेते हैं इसमें क्या क्या क्वालिफिकेशंस रखी गई है। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए जो आपकी एज लिमिट मांगी गई है 18 साल से लेकर 25 साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन प्रॉपर मिलेगी, जैसे कि 18 ओबीसी वालों को 3 साल की छूट मिलेगी, एसटी एससी वालों को 5 साल की छूट। अगर कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, एसटी एससी एंड अदरवाइज जो जो कि पीडब्ल्यूडी के अंदर में आते हैं तो 10 साल की छूट आप ले सकते हैं। एक्स सर्विसमैन वालों को यहाँ पर जो है एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन आपको दी जाएगी, जो कि एक्स सर्विसमैन वालों को एज क्राइटेरिया यहाँ पर डिस्कस की गई है। अब डिस्कस करते हैं हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की, तो अच्छे से तेरा ध्यान देखिएगा, जो कि S U P D T store में वैकेंसी निकाली गई है, लेवल फोर की जॉब है, सेवन सी पी सी के अनुसार आपको सैलरी मिलेगी। इसेंशियल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट की डिमांड की गई है और यहाँ पर एक्सपीरियंस रखी गई है, डिजाबल है, बट यहाँ पे फ्रेशर अप्लाई कर सकता है। ग्रेजुएट आप पास आउट हो किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, कोई भी स्ट्रीम है आप अप्लाई कर सकते हैं। एलडीसी की वैकेंसी है लेवल टू की, ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। टाइपिंग स्पीड पैंतीस word per minute and thirty word per minute Hindi में रखी गई है। की डिप्रेशन है जो कि नाइन हज़ार के जो घंटे होती है, फाइव की डिप्रेशन भी चलेगा आपका। कुक की वैकेंसी ऑर्डिनरी में लेवल टू की जॉब है, टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बट एक साल की एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगी गई है आपकी कुक में। उसके बाद वैकेंसी है कारपेंटर की, जिसमें लेवल टू की ये भी रहेगी, टेंथ पास अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन टेंथ पास वो भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी बात इंस्टीट्यूट इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, यानी कि आपने आईटीआई कर रखा है जैसे कि कारपेंटर ट्रेड में, तो बिल्कुल आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। रायगढ़ की भी एलिजिबल है। नेक्स्ट वैकेंसी है सिविलियन मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ड्राइवर की, यहाँ लेवल टू की है, इसमें भी ट्वेल्थ टेंथ पास मांगी गई है, लेकिन यहाँ पर वैलिड सिविल ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए, लाइट हैवी व्हीकल्स का एलएमबी यहाँ पर मांगी गई है, तो ज़रा ध्यान रखें। और नॉलेज मोटर मैकेनिज्म की थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए। फायरमैन की वैकेंसी है जहां पर टेंथ पास कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे training fire fighting under state या फिर किसी भी सर्विस में आपकी होनी चाहिए, इंस्टीट्यूट ऑफ रिप्ले ये जरूरी है।
मस्ट हैव जो मांगी गई है मेंटेनेंस, यानी कि टाइप फायर एक्सटिंग्विशर होती है ना, उसकी एक्सटिंग्विशर टाइप में मेंटेनेंस की आपकी जो नॉलेज है होनी चाहिए, फिजिकली फिट होनी चाहिए, यहाँ पर सबसे बड़ी बात है। और यहाँ पर रखी गई है experience of work regulation desirable है, कोई बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। फिजिकल मैं बात करूँ फिट की तो हाइट आपकी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और आपकी शूज में रहेगा, जबकि कि शेड्यूल टाइप विद शूज रहेगा तो टू फाइव सेंटीमीटर आपको जो हाइट है अलॉट कर दी जाएगी। नंबर ऑफ बात करें जैसे चेस्ट की तो इक्यासी पॉइंट पाँच रखा गया है और एक्सपेंशन के साथ एटी फाइव रखी गई है। वेट पचास किलो आपका होनी चाहिए। कैरी जो कैरिंग होगा मेन फायरमैन में वो सिक्सटी थ्री के जीस यहाँ पर रखा गया है, तो अलग अलग वाइज यहाँ पर डिवाइड की गई है। अपनी हाइट वगैरह चेक कर लें अगर आप फायरमैन में अप्लाई करना चाहते हैं तो। एमटीएस की वैकेंसी है, लेवल वन की रहेगी, इसमें सिर्फ टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल फ्रेशर एलिजिबल है। बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो जितने भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे फॉर्म की सबसे पहले स्क्रूटनी होती है, आ, सबसे पहले यानी कि फॉर्म की सिक्योरिटी स्क्रूटनी जांच की जाती है, देन आपको जो है शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा, उसके बाद ही आपको फॉर रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा एंड स्किल टेस्ट के लिए, जिसमें कि आप रिटन टेस्ट फॉर एलडीसी के लिए पूछा जाएगा question general intelligence reasoning English language numerical aptitude and general awareness. For MTS के लिए general intelligence reasoning numerical aptitude general English and general awareness. और फॉर ऑल दी जितने भी एक्स्ट्रा ये L D C M T S छोड़ के जो भी ट्रेड बचते हैं उसमें general intelligence reasoning numerical aptitude general English general awareness trade, यानी कि अलग अलग ट्रेड जैसे कारपेंटर हो गया, F E S U P T हो गया, तो अलग अलग ट्रेड वाइज कुछ क्वेश्चन आपको पूछे जाने वाले हैं। बायलिंगुअल होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में रहने वाली हैं। जितनी भी वैकेंसीज है उसकी 10 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। नंबर ऑफ वैकेंसीज का call for skill physical practical exam देने के बाद, उसके बाद आपको यहाँ पर रिटन टेस्ट प्रैक्टिकल फिजिकल होगी और आपकी बात सिलेक्शन होगी। बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं वो लास्ट डेट रखी गई है 30 डेज, यानी कि 30 days the publication the advertisement employment news Rozgar Samachar. But अभी तक रोजगार समाचार में पब्लिश नहीं की गई है, सो प्लीज़ कहीं पर भी अप्लाई करने की डेट आ रही है आप अप्लाई मत करना, अभी आराम से रहो। जब मैं बोलूँगा या फिर जब इसकी आएगी डेट तो मैं अपने बता दूंगा कि इसका फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है, फॉर्म की वीडियो भी लेकर मैं आ जाऊंगा। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं एक एप्लीकेशन फॉर्म रहेगी, जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ, ये फॉर्मेट है बिल्कुल एप्लीकेशन फॉर्म का, और इस फॉर्मेट को आपको ए फोर जो साइज़ पेपर है उसमें आपको टाइप करवाना होगा। टाइप करवाने के बाद आपकी पोस्ट डिटेल्स वगैरह फिल करनी होगी और सारी चीज़ें फिल करने के बाद आपको दो इन्वेलप लेना होगा। सिंगल इन्वेलप में जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं अटैच कर उसके बाद आपको एड्रेस लिखनी होगी जो पोस्टल कमांड में आप भेजना चाहते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप इस कमांड में आपको भेजना है, एलडीसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये पोस्टल एड्रेस है और यहाँ पे आपको सेंड करनी होगी, इन्वेलप के ऊपर में आपको लिखनी होगी ये सारी चीज़ें। तो यही सब है। बाकी बात अप्लाई करने की टोटली प्रोसेस मैं बताऊंगा और उसमें एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इन्वेलप भी डाल के सेंड कीजिएगा जिसमें एडमिट कार्ड भेजा जाएगा। दस रुपये का पोस्टल स्टैम्प आपको लगवाना है इन्वेलप में, ध्यान रखना है। जितने फॉर्म आप भेज रहे हो उसमें सब में स्टैम्प आपका लगेगा गाइस। तो बिल्कुल यही सारा प्रोसेस है अप्लाई करने का, सारी चीज़ें होपफुली समझ आ चुकी की। फिर भी कुछ एक्स्ट्रा डाउट हो कमेंट कर देना, आपकी टोटली हेल्प की जाएगी। ये नोटिफिकेशन का लिंक टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, सक्सेस दिलीप का ज्वाइन कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और कुछ एक्स्ट्रा डाउट हो जरूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि बड़ी अपॉर्चुनिटी एयरफोर्स में आपको परमानेंट जॉब्स करने का, जरूर जाएं जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है। होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।